नमस्कार स्वागत आपका आपके एपने ही यूट्यूब चैनल करमीर में आज की इस वीडियो में हम जो सुचिकन पर्दती क्लासिफाइड कटालोग को जिसके अंतर गत कोर्पोरेट ओथर एक करके एंट्री आते यानि गॉर्मेंट पप्लिकेशन की तो वह कोर्पोरेट ओ इसको रंगानाथन ने दू परिबासां में दू परिबासां बताईए एक पहला है कि सामुएक रूप से या स्योक्तुरू या संगठित रूप से किसी सामाने उदेश से अथवा किसी सामाने कारे के लिए जैसे सास की है यानि गवर्मेंट, वेफसाइक, कॉमर्सियल, इं यानथ्न के लिए मिलने वाले व्यक्ति, ये से कोई गुवर्मेंट हो सकते है, ये से किसी स्टेट की गौर्मेंट है, जैसे या कोई बड़ा राश्टर इस्तर का परिश्यत हो सकती है, या और पुस्तकाले संग किया स्मयलन वगरा को तो वह इक और पुपरेट, उथरे ज तो इस तरह की जो रंगनाथ ने दो तरह से परिपासान दीए तो इसमें एक बात के लिए रहे के जो गरंथ या पुस्तक में नहित विचारों और अभी विच्ति का जो संपूर्ण जो उतरदाईते वे किसी निकाये विचारों तथा किसी अंग पर होता है और किसी विच्ति या एक विच्ति या ज़्यादा विच्तियों के नेजी लेखक कहते हैं और यह जो पदती उसमें समस्टि निकासितात पर एक संग्ठन या विच्तियों का वह समू जो एक विच्छ नाम से जाना जाता है एक सत्ता के रूप में कारे करता है अथवा कर सकता है उद्धान के लिए संग सस्ता अलब एंजियो उद्यम इंडिस्ट्र इस्टिट्विशन और कॉन्फरेंस तीन परकार के और जो गुवर्मेंट या सासन जो लेखक है वो सासन या उसका कोई उतरदाई अंग हो जो उसको सासक परकासक कहते है गौर्मेंट पब्लिकेशन कहते है और इसकी मुख्य एलक्षन जिसमें जो सरकारी एजेंशियों का प्रियास या परिणाम होता है और इस शासन के कौन-कौन से आंगे उसमें देखते हैं इस्टाई यंग होता है एक इस्टाई होता है यानि पर्मानेट और टेंपरी ओर्गन और इस्टाई यंगों में जैसे जो वेदानिक आंगे जैसे कॉंस्टिटुशनल ओर्गन ने है में अपयों सबसें हैं और गोवर्मेंटर हो सकते हैं मोखने मंधरने एंग में भर्मारिकों gama कम छोड़े हो कि मॉर्मील में वकशन है juga थे उन कि यह सबने सरने, नाशे कया निया श्मार्स के वह दम अग्र को जो सेक्षन होता है उसमें जो पर्थम तत्व होता है सासन का भोगोलिक भूबाग लगते हैं सबसे पहले क्या मैन एंट्री जब इसका लेकर बनाएंगे तो सबसे पहले हम भोगोलिक भूबाग लिखेंगे और उसको बड़े एक्सर में यानि केपिटल में लिखा जाएगा और उसके पर चात कॉमा लगार उसका जो सासन की अंग का नाम वो लिखा जाएगा जिसे Government of India है तो सबसे पहले इंडिया लिखा जाएगा तो यह उसका मैं लिखाएगा जिसे Government of Rajasthani है तो उसका राज değंगे केपिटल में और यह तो गई सासनवाले बात ये Constitution में अगर ऐसा आगा है तो जैसे तमिलादू विदन परिशत ये केपिटल आएगा है Great Britain House of Commons इस तरीके से और एक्जिक्ट यानि कारेपाली का में मदेपर्दिस Council of Minister या इंडिया केमिनेट अब जूडिशियरी के अगर हम बात करें तो उसमें जैसे उधान है रास्तान हाई करुट है इंडिया सपेम कर वगर आइस तरीके से और सासन परमुख जैसे राजिपाला मुक्या मंदर वगर आए इस तरीके से हो तो जैसे राजस्तान गवर्णर कोश्टा कंदर उसका नाम बाहर जो भी है वह केपिटल है अंदर नॉर्मल राइटिंग में इंडिया प्रेजिडेंट कोश्टा कंदर प्रेजिडेंट का नाम और परसा से किया अंग हो जिसरे यानि मिनिस्ट्री बगरा होगा तो इंडिया कॉमा कॉल Ministry of India Education Ministry of India Finance Ministry of इस तरह के से लिखा जाएगा जैगा जैसे उडिसा Finance Ministry of राजस्तान Education Ministry of इस तरह के से लिखे जाएगे और उसके बाद कुछ डिपार्मेंट पगरा भी होते है तो जैसे एक उधान दियावा Department of Commerce Ministry of Commerce and Industry Government of India यानि Government of India के अंदर के Ministry of Commerce है और उसी के अंदर में Department of Commerce तो उसका क्या लिखा जाएगा इंडिया Commerce Department of यहाँ पर ये Ministry of Commerce क्यों ने लिया क्योंकि यह Commerce Department of आ गया तो इसका अर्थ यह है कि उसी के अंदर में ही होगा कहने का मतलब यदि Department of Commerce लिख दिया तो यह समझा जाएगा कि यह Department of Commerce and Ministry of Commerce के अंदर में काम करता है यदि इससे कुछ अलग होता दिपार्मेंट तो हम लिया लेख एक नीचे और दान दिया होगा उदान में Ministry of Commerce and Industry को अनुएन सीथ करने की आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि माना जाता है कि Department of Commerce Ministry of Commerce के अंदर गती कार रहता है क्योंकि Department of Commerce से सीधा पता चला है कि यह जो Ministry of Commerce के अ में लिखा तो हमें Ministry of Home Affairs लिखना पड़ेगा क्योंकि इससे पता नहीं चलता है कि यह जो बोल्डर मेनेजमेंट है यह किसके अंदर में होगा तो इंडिया Home Affairs Ministry of फिर कॉमा बोल्डर मेनेजमेंट डिपार्मेंट उफ तो इसमें मद्य बाग में Ministry of Border मेनेजमेंट को अंतरवेस्टित करना आफश्यक है अब कुछ और इसमें जैसे अंग दिये हुए और इसता यंग इनमें जैसे समितिया वगरा या आयोगे वगरा उनका आगा जिसे इसमें इंडिया लाइबरी एडवाजरी कमेटी फॉर 1956 केर्मेंट केपी सना तो इसमें उस कमेटी का नाम पहले फिर सन और उसके बाद कोस्ट के अंदर जैसे हारखन रिहीबिलिशन आफ ट्राइब्स कमेटी फॉर 59 फिर उसका नाम जिएर्मेंट का तो इसमें सबसे पहले जो साशन का नाम में वो केपिटल आता है पिर समेति का नाम पहला था है फिर आईयोग की स्थापना वर्स कोस्टक के अंदर आती है और फिर अगले कोस पार्लेमेंट लोगसभा गोर्मेंट ओप इन्डिया लोगसभा और टाइटल क्या है किताब का 50 ये ये इंडियन पार्लेमेंट ये कॉल नोमर बगर देरह रखिए इसमें एडिटर भी देरह आ है एडीटर है GC Malotra एक और सौाल है एडीवल हस्पंट्री रीगेंड यह टाइटल है यह पिलिस ऑफ स्फार्म एनिमाल शंटनेबल एग्रिकल्चर डिपार्मेंट ओप एडीवल हस्पंट्री विनेश्ट्र अग्रिकल्चर तो यह इसका लेखक है गवर्मेंट ओफ यह यूनिस्को का है इंडिया जे एजूकेशन प्रॉब्लम तो इसमें भी यू जो डिपार्मेंट अब एजूकेशन यूनिस्को का है तो इस तरीके के परिक्षा में सवाल आते हैं आज तो मैंने बेसिक चीजह ही आपको बताइए आने वागवा अगले वीडियो में इसका जो टाइटल केसे बननाना लेखक केसे बनना वह लेक्षवा के से करना वह सारा हम अगले मीडियो में इस उमीडियो आपको समझ में आगया होगा यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देज cyn Soph pouvez जिए बैंले लाकिंद दबा के नौटिफेक्शन ओल पर क्लिक कर दिए अगली बार में जाए को मेहत पुन वीडियो बनागा उसका नौट से नौटिस आपको मिल जाएगा मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद